नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सत्येंद्र और आप सभी को मेरे चैनल online padho sikho में स्वागत है। दोस्तों, हम हमेशा कंप्यूटर टेक्नोलॉजी की बात करते हैं, तो आज जो हम बात करने वाले हैं वर्कबुक और वर्क सीट में अंतर क्या है। दोस्तों, आप जो है Ms-Excel में काम करते हैं, Ms-Excel में ओपन करते हैं किसी भी वर्कबुक को, उसमें पेज सेटअप करते हैं, फॉर्मेटिंग करते हैं या फिर प्रिंट करते हैं। इस तरह से आप वर्कबुक या फाइल तैयार कर लेते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि आप बिना फॉर्मेट बनाए एक्सेल वर्कबुक बना सकते हैं? बस आपको क्या करना है कि टेक्स्ट लिखना है, फॉर्मेट अपने आप बना बनाया मिल जाएगा, फॉर्मेट अपने आप बन जाएगा। तो आप सोच रहे होंगे क्या मैं मजाक कर रहा हूँ? जी नहीं, मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ, ये बिल्कुल सच है। Ms-Excel में पहले से ही कुछ बनी बनाई टेम्पलेट दिया हुआ रहता है। मैं उसी टेम्पलेट की बात करता हूं कि जिस टेम्पलेट के सहारे आप एक्सेल में बिना कोई फॉर्मेट किए हुए, बिना कोई फॉर्मेट बनाए हुए आप वर्कबुक तैयार कर सकते हैं। ये जो आपका एक्सेल में पहले से बना करके और दिया हुआ रहता है, आप उसको स्क्रीन पे खोल करके, उस टेम्पलेट को खोल करके अपना केवल डाटा को फिट करेंगे और जैसे ही डाटा को फिट करेंगे आपके सामने ये टेम्पलेट खुल करके आ जाएगा। एक्चुअली में ये वर्कबुक और टेम्पलेट दोनों में अंतर क्या है? वर्कबुक जो होता है वो हमारा, उसमें हमको फॉर्मेट तैयार करना होता है, उसमें हमको फंक्शन लगाना पड़ता है, उसमें हमको सारे चीज़ अपने से करना पड़ता है। जबकि हमारा जो वर्कबुक टेम्पलेट होता है, यानी एक्सेल का जो टेम्पलेट होता है, उसमें हमको बना बनाया फॉर्मेट, बना बनाया फंक्शन मिल जाता है, केवल हमको टेक्स्ट को पुट करना होता है। तो ब्लैंक वर्कबुक और हमारा एक्सेल का टेम्पलेट वर्कबुक में इतना ही अंतर है कि ब्लैंक वर्कबुक में हमको सारे चीज़ अपने से तैयार करना होता है और टेम्पलेट वर्कबुक में हमको बहुत सारा चीज़ तैयार किया हुआ मिल जाता है, केवल डेटा को फीड करना होता है। तो चलिए हम लोग एक्सेल में टेम्पलेट वर्कबुक खोल के देखते हैं कि ये कैसे आएगा और कितना बेहतर ढंग से सजाया हुआ फॉर्मेट हमको मिल रहा है। इसके लिए दोस्तों हम लोग एक्सेल खोल लिए हैं। एक्सेल में खोलने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे जाना है फाइल में। फाइल पर जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने यहाँ पे देखिए न्यू मिलेगा, न्यू।
न्यू पर जब जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे देखिए आपको टेम्पलेट है। दोस्तों अगर आपको ब्लैंक वर्कबुक पर काम करना है, अपने से फॉर्मेट अगर बनाना है तो यहाँ पे क्लिक कीजिएगा ब्लैंक वर्कबुक पे। लेकिन अगर आपको बना बनाया टेम्पलेट्स चाहिए तो आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा। ये जो है बना बनाया टेम्पलेट है, या नीचे आप नेट से भी और भी टेम्पलेट डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हैं। चलिए एक सैंपल हम लोग देखते हैं। सैंपल टेम्पलेट पर ऐसे क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों, ये देखिए आपके सामने ढेर सारा टेम्पलेट हमारे सामने आ गया है। बिलिंग स्टेटमेंट का है तो ये ब्लड प्रेशर ट्रैकर के लिए ये इस तरह से कुछ सैंपल यहाँ पे दिया हुआ है। आपको इससे ज़्यादा कुछ चाहिए तो आपको नेट से वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा। चलिए एक जो हम लोग खोल करके इसको देखते हैं बिलिंग स्टेटमेंट को या फिर ब्लड प्रेशर जो आपके ये उसको मैं खोल करके आपको दिखा देता हूँ। चलिए इसको खोल लेते हैं। इस पे जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद क्रिएट पे क्लिक करना होगा और ये आपके सामने देखिए टेम्पलेट खुल करके तैयार हो गया है। इस टेम्पलेट में देखिए आपका यहाँ पे पूछ रहा है कि आप यहाँ पे क्या कीजिए, अपना नाम डालिए। जैसे ही आप यहाँ पे नाम डालते हैं आपका ये फीड हो जाएगा। ये डाल दिए, इस तरह से आप एड्रेस डाल दीजिएगा। इसके नीचे जब आइएगा, मैं एग्जाम्पल के तौर पे आपको बता रहा हूँ कि यहाँ पे देखिए डेट फीड करना है, type, invoice, description, amount, total अपने आप हो जाएगा, बैलेंस कितना बचा ये अपने आप हो जाएगा। यानी कि इस टेम्पलेट के सहारे आपको फॉर्मेट बनाने की जरूरत नहीं है। ये देखिए कि सारा फॉर्मेट आपका बना बनाया है, आपको केवल अपना डेटा को इसमें फीड करना है। तो इस तरह से जो है आप एक टेम्पलेट यूज करके अपना ढेर सारा समय की बचत कर सकते हैं। दोस्तों हम बात करते हैं वर्कबुक और वर्कशीट, ये दोनों क्या है, बड़ी कंफ्यूजन होता है कि हमारा वर्कशीट क्या होता है और वर्कबुक क्या होता है। ये दोनों की बात होती है। जब भी हम एक्सेल की बात करते हैं तो ये दोनों की बात होती है। चलिए इसमें हम लोग अंतर समझते हैं कि वर्कबुक हमारा क्या है और वर्कशीट क्या है। दोस्तों आपको पता होगा, जस्ट लाइक आप समझिए कि आपके पास जो पेज है, एक किताब है या एक आपके पास कॉपी है, उस कॉपी पूरे का पूरा जो कॉपी है उस कॉपी को हम लोग वर्कबुक कह सकते हैं और उसमें का जो पेज है प्रत्येक पेज को हम लोग वर्कशीट कह सकते हैं। यानी कि हम कह सकते हैं कि जिस सीट पे हम लोग डाटा को फिट करते हैं, डाटा को डालते हैं, उसको हम लोग उस सीट को पार्टिकुलर पार्टिकुलर सीट को वर्कशीट कहेंगे। और ऐसे ऐसे कई सीटों का एक ग्रुप को हम लोग वर्कबुक कहेंगे। यानी ये आपका पुस्तिका की तरह है और वो पत्रक की तरह है। दोनों में अंतर बस इतना ही है कि ये जो है सीट बाय सीट होता है और ये प्रत्येक सभी सीटों के एक ग्रुप है जिसको हम लोग वर्क बुक कहते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि ये वीडियो बहुत ही अच्छा लगा होगा और आपके जो कंफ्यूजन था वर्क बुक और वर्कशीट में वो क्लियर हो गया होगा। तो इसके लिए आप मुझे कर दीजिए एक लाइक और इसी तरह से वीडियो देखते रहने के लिए और मुझे ढेर सारा प्यार देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
Thanks for watching.